नमस्कार दोस्तों, आपका अपने स्टडी चैनल UDAY J DEEP CLASSES में स्वागत है। आज की क्लास में आपके लिए टोटल एट क्वेश्चनों को सॉल्व कराऊंगा जो कि परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं। इन क्वेश्चनों को सॉल्व करने की शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा जिससे कि एग्जाम में आपको पेन उठाने की आवश्यकता नहीं होगी। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या है, करनी ट्वेल्व प्लस करनी ट्वेल्व प्लस करनी ट्वेल्व प्लस डेट डैश इन्फिनिटी। जब भी इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाए तो आप इसको कैसे सॉल्व करोगे। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे संख्या देखिए कितने लिखा है, ट्वेल्व लिखा है। तो आपको दो संख्या ऐसी सोचना है कि जिसका मल्टीप्लाई करें तो कितना है, ट्वेल्व आए, और जिनमें आपस में एक का अंतर होना चाहिए। देखिए सबसे पहले हम बारह की ऐसी दो संख्या सोचेंगे जिनका मल्टीप्लाई करें तो कितना है, बारह आए, और जिनमें आपस में कितना अंतर हो, एक का अंतर हो, यानी कि दो क्रमागत संख्या हमें लेना होगी। तो देखिए ऐसी कौन सी संख्या होंगी, देखिए चार तीन बारह, चार और तीन ले ले हम, इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई करें चार तीन बारह हो जाएगा, और दोनों में आपस में कितना अंतर, एक का अंतर है। तो संख्या कौन सी होगी, चार और तीन। अब देखिए चार और तीन में से हमारा आंसर कौन सा होगा, देखिए यहाँ पे कौन सा साइन है, प्लस का। तो जब भी प्लस का साइन हो तो बड़ी वाली संख्या हमारा आंसर होगी, यानी कि आंसर हमारा यहाँ पे कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। इसी प्रकार सेकंड क्वेश्चन देखिए, करनी तीस प्लस करनी तीस प्लस करनी तीस प्लस डेट डेट डैश कहाँ तक, अनंत तक जा रहा है। तो देखिए इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए इसकी भी हमें ऐसी दो संख्या सोचना पड़ेगा कि जिसके मल्टीप्लाई करें तो कितना है, तीस आए, और दोनों में आपस में कितना हो, एक का अंतर हो। तो ऐसी संख्या सोचिए, देखिए पाँच छः के तीस, पाँच और छः, इन दोनों में आपस में कितना अंतर है, एक का अंतर है। इन दोनों में कितना अंतर होना चाहिए, एक का अंतर होना चाहिए, और मल्टीप्लाई करें तो कितना आना चाहिए, यहाँ पे जो संख्या है उतनी आना चाहिए, तीस, पाँच छः के तीस। अब देखिए यहाँ पे भी प्लस का साइन है, तो जब भी प्लस का साइन आए तो बड़ी वाली संख्या हमारा आंसर होगी। तो आंसर कितना होगा, सिक्स होगा। देखिए कितना जल्दी एग्जाम में आपका आंसर आ जाएगा, आपको यहाँ पर पेन उठाने की भी आवश्यकता नहीं होगी। आप सिंपल देखोगे तीस है, पाँच छः के तीस, तो बड़ी संख्या सिक्स है, तो आप डायरेक्ट सिक्स पर क्लिक कर दोगे, यानी कि सिक्स पर आप टिक करके आपका आंसर राइट हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए करनी एक सौ दस माइनस करनी एक सौ दस माइनस करनी एक सौ दस डेड डेड डैश कहाँ तक, अनंत तक जा रहा है। अब देखिए जब आपका यहाँ पे प्लस की जगह पे क्या आ जाए, माइनस आ जाए, तब देखिए तब कैसे सॉल्व करोगे, तब भी देखिए सॉल्व करने की प्रोसेस हमारी सेम रहेगी, यानी कि हमें अब भी ऐसी दो संख्या सोचना पड़ेगी जिनका मल्टीप्लाई करें तो कितना आना चाहिए, यहाँ पे जो संख्या है वो आना चाहिए, इसके अलावा इन दोनों में आपस में डिफरेंस एक ही होना चाहिए। तो ऐसी संख्या देखिए हम ग्यारह और दस ले लें, यहाँ पे ग्यारह और दस का मल्टीप्लाई करें तो कितना आएगा, एक सौ दस, और इन दोनों में अंतर देंगे तो कितना है, एक का अंतर है। इन दोनों हमेशा एक का ही अंतर होना चाहिए, यानी कि दोनों क्रमागत संख्या होना चाहिए। ग्यारह इंटू दस कितना हो जाएगा, एक सौ दस। अब देखिए यहाँ पे माइनस है तो आंसर हमारा कौन सा होगा, छोटी वाली संख्या। जब भी माइनस हो तो आंसर हमारा छोटी वाली संख्या होगी। यहाँ पे आंसर कितना होगा, टेन होगा। एग्जाम में आप कैसे सॉल्व करोगे, एक सौ दस को देखोगे दस इंटू ग्यारह, यानी कि दस और ग्यारह का मल्टीप्लाई करने में एक सौ दस आएगा, माइनस है तो छोटी वाली संख्या दस हमारा आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करनी छप्पन माइनस करनी छप्पन माइनस करनी छप्पन डेड डेड डैश कहाँ तक, अनंत तक। अब देखिए यहाँ भी हमें दो संख्याएं सोचना पड़ेगी जिनका मल्टीप्लाई करें तो कितना आएगा, छप्पन आएगा। तो देखिए संख्या सात टू आठ टू छप्पन, सात और आठ इनका आपस में मल्टीप्लाई करें तो कितना आएगा, छप्पन, और अंतर देखें तो एक आएगा। अंतर हमेशा कितना आना चाहिए, एक आना चाहिए। माइनस है इसलिए छोटी वाली संख्या हमारा आंसर होगी, यानी सेवन क्या होगा यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए क्या है, करनी फाइव इंटू करनी फाइव इंटू करनी फाइव डेट डेट डैश इन्फिनिटी तक। अब देखिए क्वेश्चन चेंज हो गया, यहाँ पे क्या आ गया, इंटू आ गया। अब भी अब जब देखिए एग्जाम में इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाए कि करनी में संख्या का अनंत तक क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है, यानी कि देखिए करनी पाँच इंटू करनी पाँच इंटू करनी पाँच कहाँ तक, अनंत तक। जब भी अनंत तक संख्या का संख्या में ही मल्टीप्लाई हो रहा हो तो आंसर क्या होगा हमारी, उस संख्या स्वयं होगी, यानी कि यहाँ पे आंसर कितना होगा, फाइव होगा। आपको कुछ भी सॉल्व करने की आवश्यकता नहीं है। जब भी इस प्रकार आप क्वेश्चन देखो कि करनी में पाँच दिया है, फिर इंटू करनी पाँच इंटू करनी पाँच कहाँ तक जा रहा है, हमेशा अनंत तक जाना चाहिए। जब भी अनंत तक जाए तो संख्या स्वयं ही हमारा आंसर हो जाएगी। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या होगा, फाइव आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे देखिए करनी सिक्स इंटू करनी सिक्स इंटू करनी सिक्स इंटू करनी सिक्स कहाँ तक जा रहा है, अनंत तक जा रहा है। जब भी इस प्रकार अनंत तक करनी में संख्या का मल्टीप्लाई हो तो संख्या स्वयं ही हमारा आंसर होगी। तो देखिए कितने जल्दी आंसर आ जाएगा आपका सिक्स। बस आप क्वेश्चन को देखोगे और तुरंत इसका आंसर टिक कर दोगे। तो यहाँ पे हमारा आंसर कितना होगा, सिक्स होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है यहाँ पे, करनी फाइव इंटू करनी फाइव इंटू करनी फाइव। अब यहाँ पे देखिए करनी में संख्या का सीमित बार मल्टीप्लाई हो रहा है, यानी कि यहाँ पे अनंत बार मल्टीप्लाई नहीं हो रहा। तो जब भी इस प्रकार का करनी में संख्या का सीमित बार मल्टीप्लाई हो तो इसको क्या सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ पे करनी में कितनी है संख्या, एक दो तीन, यानी कि तीन बार करनी में संख्या है। तो क्या करेंगे हम, सिंपल तीन बार दो का दो में ही मल्टीप्लाई कर देंगे। देखिए यहाँ पर एक करनी, दो करनी, तीन करनी, तो जितनी करनी होंगी उतनी बार हम दो का दो में ही मल्टीप्लाई कर देंगे। दो दूनी चार, चार दूनी आठ, देखिए आठ आ जाएगा, आठ नीचे लिखेंगे और एक कम कर कर ऊपर लिख देंगे, यानी कि जितनी बार करनी होगी उतनी बार टू का टू में मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ पे तीन करनी थी, एक दो तीन, तो दो का हमने दो में उतनी बार मल्टीप्लाई कर दिया। देखिए दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ को नीचे लिखेंगे और एक कम कर ऊपर लिखेंगे, यानी कि आठ से एक कम करेंगे सात। देखिए हमेशा किसकी पावर होगी यहाँ पे, जो संख्या फाइव, यानी कि फाइव की पावर हम इसको सात बटे आठ इस प्रकार से लिख देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। आपको समझ में आ गया होगा। देखिए कुछ नहीं किया हमने, जब भी इस प्रकार सीमित हो संख्याएं, यानी करनी में सीमित संख्या में मल्टीप्लाई हो रहा हो तो हम क्या करेंगे, जितनी बार करनी में मल्टीप्लाई हो रहा हो उतने बार हम टू का टू में मल्टीप्लाई करेंगे। तो दूनी चार, चार दूनी आठ, तो आठ नीचे लिखेंगे, एक कम कर ऊपर लिखेंगे, यहाँ पे जो संख्या है उसकी पावर में इसको लिख देंगे। तो आंसर कितना हो जाएगा यहाँ पे पाँच सही इसकी पावर सात बटे आठ, यानी कि पाँच की पावर सात बटे आठ हमारा आंसर हो जाएगा।
तो एग्जाम में आपको इसको क्या सॉल्व करोगे, एग्जाम आप सिंपल देखोगे, देखिए यहाँ पे एक दो तीन करनी है तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ से एक कम करोगे सात बटे आठ, यानी कि पाँच की पावर सात बटे आठ आप आंसर क्लिक कर दोगे। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इसी टाइप का है, करनी सिक्स इंटू करनी सिक्स इंटू करनी सिक्स इंटू करनी सिक्स, सीमित बार संख्या में मल्टीप्लाई हो रहा है करनी में, तो देखिए सीमित बार मल्टीप्लाई हो रहा हो तो कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पे कितनी करनी, एक दो तीन चार, तो चार बार हम दो का दो में ही मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे देखिए दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो, तो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह। देखिए सोलह नीचे लिखेंगे और एक कम कर ऊपर लिखेंगे, तो एक कम ऊपर कितना हो जाएगा पंद्रह, संख्या कितनी है सिक्स, यानी कि छः की पावर कितनी हो जाएगी पंद्रह बटे सोलह। इस प्रकार से हम एग्जाम में आंसर देखकर ही बता पाएंगे। जैसे कि आपको एग्जाम में क्वेश्चन ऐसा दिख जाए तो आपको लिखने की कोई आवश्यकता नहीं, आप देखिए सिंपल ऐसे देखेंगे, एक करनी दो तीन चार, यानी दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह नीचे आएंगे एक कम होगा ऊपर पंद्रह, यानी पंद्रह बटे सोलह, यानी छः की पावर कितनी आएगी पंद्रह बटे सोलह हमारा आंसर हो जाएगा। I hope आज की वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और इसे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। और आप अभी तक हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब कर bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको प्रत्येक वीडियो को नोटिफिकेशन मिलती रहे। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं यहाँ पे सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की यहाँ पे तैयारी के लिए मैथ्स एंड रीजनिंग विषय को पढ़ाता रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.